नमस्कार, मैं हूं नंदनी, आप देख रहे हैं ThePhuljhari. सोशल मीडिया दिग्गज Facebook ने अपनी कंपनी का नाम बदलकर अब Meta कर लिया है। कंपनी के सीईओ मार्क ज़करबर्ग ने गुरुवार को इसकी घोषणा की और नाम बदलने को लेकर जानकारी वैसे तो कुछ दिन पहले ही मिल गई थी, लेकिन आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि कंपनी के नाम बदलने के पीछे की वजह क्या है। दरअसल मार्क ज़करबर्ग चाहते हैं कि उनकी कंपनी को केवल एक सोशल मीडिया कंपनी के तौर पर ना पहचाना जाए। कंपनी सोशल मीडिया से आगे बढ़कर Metaverse वर्ल्ड की तैयारी कर रही है। इसके लिए कंपनी ने दस हज़ार लोगों को हायर भी कर लिया है, जो Metaverse बनाने में कंपनी की मदद करेंगे। Metaverse को आप वर्चुअल रियलिटी के तौर पर भी समझ सकते हैं, यानी एक ऐसी दुनिया जहां लोगों की मौजूदगी डिजिटली तौर पर रहेगी, लोग डिजिटली एक दूसरे से मिल सकेंगे। आपको ये भी बता दें कि Metaverse पर Facebook ही नहीं बल्कि माइक्रोसॉफ्ट जैसी बड़ी कंपनियां भी निवेश कर रही हैं। ज़करबर्ग काफ़ी पहले से ही वर्चुअल रियलिटी और ऑगमेंट रियलिटी पर भारी निवेश करते आ रहे हैं। कुल मिलाकर कहा जाए तो Metaverse की दुनिया में आगे बढ़ने के लिए Facebook ने अपना नाम बदलकर Meta कर लिया है। कंपनी की यही कोशिश है कि लोग अब से Facebook कंपनी को केवल सोशल मीडिया कंपनी के तौर पर ना पहचानें। अब नाम बदलने के बाद जल्द ही कंपनी की ओर से कई बड़ी घोषणाएं भी सामने आ सकती हैं। आपको बता दें कि जो नाम में बदलाव किया गया है वो पेरेंट कंपनी के लिए है, यानी Facebook का बतौर कंपनी का नाम बदलकर Meta किया गया है। कंपनी के बाकी प्लेटफॉर्म जैसे Facebook, इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप को इन्हीं नामों से जाना जाएगा, यानी नाम बदलने से यूजर्स पर सीधे तौर पर कोई असर नहीं होगा। आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।